A broken dreamer is your mind.
So hello guys one second welcome back to my YouTube channel VKD vlogs. Hope guys आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो फाइनली गाइस एक और न्यू वीडियो आ चुका है जो कि तीन चार दिन बाद ही हो रहा है। जैसा कि पता आप लोगों का मेरा एग्जाम चल रहा है, बट ये वाला वीडियो गाइस काफ़ी ज़्यादा आपको हेल्पफुल करने वाला। आज हम इसके ऊपर जो बातें करने वाले हैं ना ntorq race xp पे, या फिर गाइस जो कोई सी ntorq की गाड़ी हो, चाहे race xp हो या race xt हो, एडिशन हो, रेस एडिशन हो, स्क्वाड एडिशन हो, सभी के साथ कहीं ना कहीं मैं रिलेट कर पाऊंगा कि भाई ये प्रॉब्लम रहती है। तो आज तक मैंने भाई इसका कभी भी पॉजिटिव पॉइंट तो बहुत बताया मैंने, आज तक इसका मैंने नेगेटिव पॉइंट आज तक अपने चैनल पे नहीं बताया। एंड भाई इसके अंदर कहीं ना कहीं नेगेटिव पॉइंट है। वही गाइस आप लोगों के साथ डिस्कशन करूंगा कि भाई इसके अंदर ntorq race xp में मुझे ऐसे कौन से चार पांच नेगेटिव पॉइंट देखने को मिलते हैं जो कि मुझे लगता है कि भाई अपने पॉइंट ऑफ व्यू से अपने भाई ntorq race xp में कहीं ना कहीं ये कमी मेरे को देखने को मिलती है। हर किसी का अलग अलग पॉइंट ऑफ व्यू हो सकता है, तो मैं अपना रिव्यू दे रहा हूँ एंड कहीं ना कहीं भाई आप लोग देखोगे कि आपका भी ये सेम प्रॉब्लम होगा। तो आज भाई अपनी बेताल का गाइस ntorq race xp का हम करने वाले हैं नेगेटिव बातें। पॉजिटिव पॉइंट अगर आपको देखना तो भाई आप जाके मेरे चैनल पर देख सकते हो, वहाँ पे मैंने इसके पांच ऐसे पॉजिटिव पॉइंट बताया जिससे आपको ntorq race xp लेना चाहिए। बट आप लोग comment कर रहे थे कि भाई इसका नेगेटिव पॉइंट बताओ, आप लोगों ने इसका नेगेटिव पॉइंट नहीं बताया। तो कहीं ना कहीं गाइस देखो इसका नेगेटिव पॉइंट है, तो आज मैं आपके सामने क्लियर करने वाला हूँ। और ऐसा मत सोचना कि भाई नेगेटिव है तो आपने क्यों लिया, सोचो अगर इतना ही ख़राब होता तो भाई मैं इसको क्यों लेता। तो ऐसी बात नहीं है भाई, इसके नेगेटिव के सामने इसके पॉजिटिव काफ़ी ऊपर है, इसलिए भाई मैंने इसको चूज़ किया है। तो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, ऐसा मत समझना कि भाई आप बोल रहे हो इसके अंदर ये खराबी है। खराबी देखो हर गाड़ी के साथ होता है, आप कोई सी भी ले लो, किसी का भी चीज़ का भाई दो पहलू होते हैं, सिक्के के दो पहलू होते हैं ना, उसी तरीके से इसके दो पहलू है, प्लस भी है माइनस भी है, लेकिन माइनस इसके कम है प्लस ज़्यादा, इसलिए भाई मैंने इसको लिया, वरना मैं भी नहीं लेता, समझ रहे हो ना गाइज। आप थोड़ा समझो। एंड चलो भाई वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके मैं कुछ नेगेटिव पॉइंट बताऊंगा जो कि भाई आप भी रिलेट करोगे कि हाँ ये जेन्युइन बोल रहा भाई। चेक करो भाई एरिया अपनी बेताल, एंड अभी चेक करो भाई कितनी सही लग रही है, क्योंकि भाई इसको मैं घर से आने से पहले चमका के लाया हूँ, जो कि सिर्फ आधे बोतल पानी से चमका दिया हूँ गीले कपड़े से, काफ़ी सही लग रही है। तो जो भाई लेने की सोच रहे हैं ntorq race xp, तो ये चेक करो गाइस काफ़ी खूबसूरत आपको भाई एक स्पोर्ट स्कूटर मिल जाती है जो कि स्पोर्टी लुक में है। इससे बेटर लुक मुझे नहीं लगता कोई आपको ऑफर करे कोई और कंपनी जो कि 125 में है, तो इससे बेस्ट कुछ नहीं लगा, इसलिए भाई मैंने इसको लिया है। जो कि आप लोगों के सामने, आप में से बहुत सारे बंदे जिन्होंने भाई race xp को चूज़ किया या फिर xt हो कोई सी भी गाड़ी हो, तो नो डाउट गाइस गाड़ी अच्छी है, बट कहीं ना कहीं जेन्युइन बताऊंगा आप लोगों के अंदर इसके अंदर प्रॉब्लम है भाई। तो चलो स्टार्ट करते हैं नेगेटिव इसके पॉइंट्स को, जो कि सबसे पहला पॉइंट मैं रखूँगा एंड सबसे बड़ा है इसका नेगेटिव पॉइंट जो कि गाइस है इसकी भाई बिल्ड क्वालिटी की बात करो या फिर जो इसका प्लास्टिक बॉडी। सबसे पहले हम इसकी बॉडी पे बात करते हैं, फिर बात करेंगे बिल्ड क्वालिटी पे। देखो इसकी जो प्लास्टिक बॉडी है भाई इसका, ये चेक कर रहे हो, मुझे इससे कोई दिक्कत नहीं है कि प्लास्टिक बॉडी है, बट दिक्कत यहाँ पे पड़ जाती है जब मान लो एक गिरती है। तो सबसे पहले आपको पता होगा बहुत सारे बंदे मुझे भाई Instagram पे मैसेज भेजते हैं, फोटो भेजते हैं कि ये वाला पैनल छिलता है। मेरा भी भाई यहाँ पे छिल चुका था पहली बार, जो कि मैंने ये वाला देख रहे हो साढ़े सत्रह सौ का भाई एक पैनल आता है, मैंने इसको चेंज करवाया था। तो ये तो भाई ntorq के सभी मॉडल के साथ आपको देखने को मिलता है। गाड़ी आपकी जहाँ भी गिर जाएगी भाई, आपका ये जो साइड वाला पैनल है, अगर आपके इसके अंदर एक्सेसरीज नहीं लगी हो तो पैनल तो जाना ही जाना है, कुछ भी कर लो। सबसे पहले आपका स्क्रैच आपको दोनों पैनल में देखने को मिल जाएगा, चाहे इस साइड से गिरे या फिर उस साइड से गिरे। तो सबसे बड़ा मुझे नेगेटिव पॉइंट ये लगता है कि भाई इसकी जो प्लास्टिक बॉडी है वो कहीं ना कहीं भाई टूट जाती है, या फिर टूटे भी ना तो स्क्रैच तो पड़ ही जाता है। अगर गंदा गिरेगा आपका तो भाई टूट भी जाएगा। मेरा यहाँ से एक बार ये टूटा तो मैंने पूरा चेंज करवाया था, जो कि भाई काफ़ी महंगा आता, कॉस्टली है। साढ़े सत्रह सौ का सिंगल एक पैनल आता। तो आप लोगों को पता होगा भाई जैसे आपकी ntorq गिरती है तो मैंने मैक्सिमम गाड़ी का देखा ये वाला चीज़ तो भाई छिली जाता है। तो ये कहीं ना कहीं भाई इसके अंदर ड्रॉबैक है कि आपकी प्लास्टिक बॉडी है तो भाई आपका ये टूटेगा, अगर गिरेगा टूटेगा, वरना नहीं तो भाई कम से कम स्क्रैच तो पड़ना ही पड़ना है। और सभी गाड़ी में मैंने देखा भाई स्क्रैच होता ही है। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि भाई ntorq ले रहे हो तो सबसे पहले आप भाई जाके इसके अंदर एक्सेसरीज लगाओ, जो कि भाई इसका साइड प्रोटेक्शन वाला है। ये सारी चलो ठीक है, ये सारी लगी आती है, बट यहाँ का आपको नहीं मिलता ना, तो आफ्टर मार्केट जाओ ढूंढो कहीं से ना कहीं भाई इसके लगवाओ, तो आपका कहीं ना कहीं पैसा बच जाएगा लॉन्ग टर्म में। क्योंकि भाई जितनी बार गिरेगी उतनी बार आपका स्क्रैच खाएगा, टूटेगा। इससे बढ़िया मैं बोलूँगा भाई जाके आप लोग लगा लो तो ये अच्छा रहेगा। एंड सबसे बड़ा अभी तक का ये नेगेटिव पॉइंट मुझे लगता है सभी ntorq के साथ। बात करें दूसरे नंबर इसकी नेगेटिव पॉइंट की, तो भाई दूसरा भी इससे ही रिलेटेड है, इसकी बॉडी से, जो कि इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करूँगा तो देखो जहाँ तक मैंने अभी तक देखा साड़ी ntorq को एंड जितने भी हमारे पास भाई है, मैंने इसको तो अभी अच्छे से मेंटेन कर रखा है, इसलिए अभी इसके अंदर कोई भी दिक्कत नहीं आया इसके वाइब्रेशन को लेके या फिर जो इसकी बॉडी साउंड करती है। बट कहीं ना कहीं जो मार्केट में भाई ntorq चलती है भाई, उनका मैंने हालत देखा, बहुत बुरा हालत भाई बंदे कर देते हैं, जो कि मेंटेन नहीं रखते। तो भाई आप लोग मेंटेन रखा करो। और कहीं ना कहीं जेन्युइन रीज़न भाई देखो, जैसे आपका ये पार्ट मेरा पहली बार खुला था तो ये आवाज़ करने लगा था, यहाँ से हिलने लगा था, तो मैंने यहाँ पर पैकिंग डाल रखी, तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। और जैसे जैसे आप यूज़ करते हो टाइम आपको होगा भाई इसकी प्लास्टिक बॉडी है तो भाई इसके अंदर गाइज साउंड आने लगता है खरखराहट की या फिर प्लास्टिक बॉडी की। तो ये भी इसकी नेगेटिव पॉइंट है जो कि भाई इसकी बिल्ड क्वालिटी कहीं ना कहीं ढीला होने लगता है। एंड ढीला हो गया अगर आपने मेंटेन नहीं कर रखा भाई, मैंने बहुत सी ntorq देखी गाइज, कहीं का किसी का ये टूटा हुआ है, किसी का भाई ये अंदर वाला गायब रहता है, मतलब इतना बुरा हाल करके रखते हैं ना भाई ntorq का, क्योंकि प्लास्टिक बॉडी है, एक्टिवा तो है नहीं गिरेगी कि भाई लोहा बच जाएगा। ये भाई गिरती है टूट जाती है, बट लोग ठीक नहीं करवाते, ठीक करवा लिया करो एंड मेंटेन रखो। तो भाई ये दिक्कत भी है देखने को आती है, जैसे टाइम बीतेगा आपका भाई जो प्लास्टिक बॉडी है ना इतना ज़्यादा आवाज़ करता है, इसका फ्रंट वाला पूरा सिस्टम भाई हिल जाता है, राइड करने में बिल्कुल मज़ा नहीं आता भाई, आप लोग बहुत ज़्यादा इरीटेट हो जाओगे। तो ये नेगेटिव पॉइंट भी भाई मैं इसके अंदर ऐड करना चाहूँगा अपने पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से कि भाई इसके अंदर वाइब्रेशन टाइम के साथ आ जाता है एंड काफ़ी आपको भाई परेशान करेगा, जो कि प्लास्टिक बॉडी है पूरा खड़े खड़े करता है ऑफ रोडिंग में तो आपके ऐसी करने वाला है। तो ये भी भाई नेगेटिव पॉइंट है इसका दूसरा। अब बात करेंगे पॉइंट नंबर थर्ड की, जो कि इसका नेगेटिव होने वाला, आप लोग सभी को भाई कंप्लेन रहता है कि इसका माइलेज कम रहता है। तो देखो गाइस कंपेयर किया जाए भाई ntorq को किसी और 125 सीसी के साथ, जैसे मान लो एक्सेस की 125 आती है ना, एक्सेस की हो गई, एक्टिवा की हो गई, भाई उनके मुकाबले गाइस इसका माइलेज तो कम है। ये चीज़ मैं भी मानता हूँ कि भाई इसका माइलेज कम है उनके मुकाबले, क्योंकि भाई वो एक स्पोर्ट स्कूटी नहीं है, एक स्पोर्ट स्कूटी आती है। एंड जो उसका पावर फिगर आप देखोगे टेन बी एच पी की पावर प्रोड्यूस करती है, टेन पॉइंट कुछ न्यूटन मीटर का टॉर्क देती है, तो भाई काफ़ी एक स्पोर्टी है, ये आपको पिकअप देता है। तो कहीं ना कहीं भाई इसका इंजन जो है काफ़ी तेज़ रैव होती है एंड पेट्रोल खाता है, तो उनको भाई कंपेयर इससे नहीं कर सकते भाई, उसके मुकाबले माइलेज तो कम देगी। तो मुझे माइलेज अभी भाई मिलता है, सिटी की बात करें तो भाई फोर्टी टू फोर्टी फाइव के बीच में मिलता है, फोर्टी फाइव तो शायद मुश्किल है, फोर्टी के अराउंड मान लो फोर्टी फोर्टी थ्री मिल जाता है। एंड हाईवे पे भाई फोर्टी फाइव प्लस जाती है, पचास भी चले जाती है। एंड वही भाई एक्टिवा होती है, एक्सेस होती है, तो कहीं ना कहीं उनका माइलेज हो जाता है पचास साठ ऐसे मिल जाता है। तो माइलेज कहीं ना कहीं भाई स्कूटी के मुकाबले देखो, अगर आप किसी काम की वजह से ले रहे हो तो भाई ntorq तो भाई माइलेज आपका कम देने वाली है। एंड आपको भी फील होगा कि भाई मैं पेट्रोल भरवा रहा हूँ एंड कहाँ चले जा रहा है, कुछ समझ में नहीं आएगा। तो भाई उनके मुकाबले का जिसका माइलेज कम है तो कहीं ना कहीं भाई मैं ये भी पॉइंट कवर करना चाहूँगा कि भाई इसका माइलेज आपको और स्कूटी के मुकाबले यहाँ पे कम मिलता है, तो कहीं ना कहीं इसका ये भी नेगेटिव पॉइंट बन जाता है। एंड अगले पॉइंट की बात करें नेगेटिव, तो गाइस वो चौथा में भी होने वाला, तो इसका भाई बूट स्पेस है ना, बूट स्पेस काफ़ी छोटा है। मान लो मेरा ये हेलमेट है, मैं इसके अंदर डाल नहीं सकता। अगर मैं कोई और स्कूटी यहाँ पे लिया होता तो भाई वहाँ पे सामान काफ़ी अच्छे से आता है एंड हेलमेट भी ये वाला आ जाता है, लाइक एक्टिवा हो गई, या फिर इसका बूट स्पेस बड़ा होता है, बट इसका भाई बूट स्पेस किसी काम का नहीं है। एक छोटा वाला हेलमेट आपका आ जाएगा, हाफ फेस वाला जो बोलते हैं ना, हाफ फेस वाला इसके अंदर आ जाएगा, बट वो भी दबाने के बाद, बट ऐसा हेलमेट नहीं आता। तो ये कहीं ना कहीं भाई इसके अंदर नेगेटिव पॉइंट मैं इसको ऐड करूँगा, क्योंकि भाई दिक्कत होती है। देखो दिक्कत कहाँ होती है, जैसे मैं जा रहा हूँ एग्जाम देने या फिर कहीं भी जा रहा हूँ, मुझे साथ में भाई जितने हेलमेट रहते हैं एक दो हो, उसको कैरी करना पड़ता है। एंड कहीं ना कहीं भाई दिक्कत होती है कि हेलमेट कहाँ लेके घूमूँ। अगर स्कूटी में आता भाई इसमें डाल लेता तो कहीं ना कहीं नेगेटिव तो है भाई इसका कि आप स्कूटी लेके भी भाई हेलमेट नहीं रख पा रहे। सोचो अभी की गाड़ी आ रही है ntorq race xp भाई, उसके अंदर तो लाइट भी नहीं है। सोचो मेरे वाले में लाइट है, बट कंपनी ने भाई यहाँ पे बूट स्पेस का लाइट भी देना बंद कर दिया, तो भाई ये भी एक नेगेटिव पॉइंट है। तो चौथा नेगेटिव पॉइंट गाइस आपको गिनवा दिया है सारे के सारे, कहीं ना कहीं आप देखोगे रिलेट करोगे भाई जेन्युइन इसके नेगेटिव पॉइंट है जो मैं बता रहा हूँ। पांचवें नेगेटिव पॉइंट की बात करें तो भाई मुझे कहीं ना कहीं इसकी ब्रेकिंग लगती है। तो देखो मुझे भाई बहुत से ऐसे comment आते हैं, क्वेश्चन आते हैं Instagram पे भाई इनफ, यहाँ तक कि भाई बंदे मैसेज भेजते हैं कि भाई मेरा क्रैश हो चुका है। एंड गाइस काफ़ी बुरा लगता है जिनके भाइयों का भाई क्रैश होता है। एक भाई गाइस अपने रिसेंट में क्रैश की है, जो कि भाई ये सेंट नहीं होते जैसे आपका बालू हो गया ये सब, इसमें भाई उन्होंने एकदम से इंस्टेंट ब्रेकिंग की तो भाई फ्रंट वाला टायर फिसल गया। तो ये चीज़ तो है गाइस, इसका जो टायर की क्वालिटी बोलो या फिर ब्रेकिंग जो इसका फ्रंट डिस्क है ना, एकदम से आप अगर पैनिक में मारते हो, मैं भी एक गिरा हूँ। अपना ही आपको इंसिडेंट बता देता हूँ। देखो मैं चल रहा था भाई रोड पे चालीस पचास की स्पीड पे, मेरे सामने एक बाइक थी एंड रोड वहाँ पे गीला था, तो भाई उसने बंदे ने ब्रेक मारा बाइक में, तो ऑटोमेटिक गाइस मुझसे भी अप्लाई हो गया। एंड मुझसे अप्लाई क्या हुआ भाई, फ्रंट वाला ब्रेक, एंड जैसे मैंने एकदम से मारा भाई मेरा टायर हो गया स्किट, मैं गिरा। तो काफ़ी गंदी तरीके से भाई मेरे दोनों घुटने छिल गए थे, बहुत मतलब मुश्किल हो गया दस पंद्रह दिन तक। तो ये दिक्कत तो है भाई इसका जो फ्रंट टायर है, ब्रेकिंग की बात करो स्किट कर जाता है एंड कहीं ना कहीं आपका क्रैश होना तो वहाँ पे बनता है। ऐसा इसलिए होता है, देखो जो इसका फ्रंट ब्रेक है ना भाई, ये है डिस्क वाला ब्रेक, एंड जो इसका रेयर ब्रेक है तो भाई बिल्कुल खत्म है, ना के बराबर है। मैंने टाइट करवाया था बट अभी देखो क्या हो गया, फिर से भाई बन गया क्लच है। देख रहे हो कहाँ दब रहा भाई, देखो टच हो जा रहा है एक उंगली से, देख रहे हो मैंने दो उंगली में भाई इसको देखो पकड़ा एंड इसको देखो यहाँ पे देखो टच कर दिया, तो इतना बुरा हाल हुआ था। समय के साथ टाइट करवाओ फिर ढीला हुआ था। तो रेयर ब्रेक तो काम का नहीं है भाई, इससे रुकती नहीं है गाड़ी। अब बंदे को मारना पड़ता है फ्रंट ब्रेक। गाइस आपका अगर फ्रंट ब्रेक तेज अप्लाई हो गया ऑटोमेटिक, जो कि भाई पैनिक में तेज होगा ही होगा, तो टायर वहाँ पे होता है भाई लॉक और गाड़ी होती है स्किड, तो आप गिर जाओगे। तो भाई ये दिक्कत तो है ही। यहीं पे भाई कंपनी अभी इतना अपग्रेड कर रही है। मैं अभी मैं रास्ते में आ रहा था और देखा भाई बजाज की एक गाड़ी है प्लेटिना करके आती है एक सौ दस सीसी, ठीक है, एक सौ दस सीसी की गाड़ी है। इससे भी गाइस कम प्राइस की आती होगी प्लेटिना की गाड़ी बजाज वालों ने भाई, उन्होंने अपनी गाड़ी में मैंने देखा पीछे पड़ा था मैंने भाई एबीएस लगा पड़ा। तो बताओ भाई ntorq जब स्कूटी होते हुए भाई जो इसकी एक्सट्रीम मॉडल की बात करें भाई एक लाख तीस हज़ार रुपये आप कंपनी भाई ले रही है कस्टमर से, तो क्या भाई तुम्हें इसके अंदर एबीएस नहीं दे सकते? मुझे गाइज एबीएस काफ़ी अच्छा लगता है सेफ्टी के मुकाबले में। अगर क्या होता भाई सेंट पे आप ब्रेक मारोगे तो भाई टायर आपका लॉक नहीं होगा, आप, आप पानी में मारो तो टायर लॉक नहीं होगा तो भाई आप गिरोगे नहीं। तो एबीएस तो भाई अब मुझे लगता है दे देना चाहिए भाई। यहाँ बजाज तक दे रही प्लेटिना में, सोचो भाई इससे कम की आती है एंड एक सौ दस सीसी है ये तो भाई एक सौ पच्चीस सीसी एंड स्पोर्ट बाइक है काफ़ी, इसके अंदर स्पोर्ट स्कूटी है काफ़ी पिकअप है। तो मुझे लगता है भाई इसके अंदर एबीएस होना चाहिए। एबीएस होते तो आप लोग गिरते नहीं एंड मैं भी नहीं गिरता। तो कहीं ना कहीं भाई मुझे इसका नेगेटिव लगता है इसकी ब्रेकिंग और इसका टायर भी ऐड करूँगा इसके अंदर मैं। इसका टायर का ग्रिप तो भाई इसका ऑन रोड काफ़ी अच्छा है। जब तक आपका भाई टायर जो इसके अंदर, जब तक आपका ये टायर सूखे रोड पे चलेगा ना, हाईवे पे मान लो सूखा रोड है, तो इसकी ग्रिपिंग इतनी अच्छी है कि भाई यहाँ यहाँ तक मैं लीन कर देता हूँ, देख रहे हो यहाँ यहाँ तक मैं लीन करता हूँ, गाड़ी नहीं गिरती। बट वहीं पे अगर दूसरी कंडीशन की बात करें, जैसे मान लो आपका सैंट आ गया, ये बालू पत्थर हो गया एंड जो रोड गीले होते हैं वहाँ पे भाई इसकी हालत ख़राब होती है, जीरो परसेंट ग्रिपिंग है, बहुत ज़्यादा स्किड करता है। अभी मैंने बताया भाई इसके पांच ऐसे नेगेटिव पॉइंट जो कि भाई जेन्युइन है, कहीं ना कहीं आप देखोगे भाई ये दिक्कत रहती है, तो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है। ऐसा नहीं कि भाई स्कूटी ख़राब, अगर ख़राब होती तो मैं क्यों लेता भाई। तो इसकी अच्छी बातें भी, आप अच्छी बातें जाके देखो, इसका प्लस पॉइंट भी मैंने बता रखा, पांच इसके पॉजिटिव पॉइंट। अंदर गाइस इसके पावर एंड लुक तो भाई किलर है, इसलिए मैंने इसको लिया था। बट अभी गाइस क्या हो रहा है पता नहीं, सारे बाइक्स एंड स्कूटी इतनी महंगी हो रही क्यों हो रही पता नहीं भाई। एक लाख अट्ठारह हज़ार की दिल्ली में इसका ऑन रोड प्राइस पड़ रहा है एंड मैंने जब लिया था भाई एक लाख आठ हज़ार का मैंने लिया था। बट अभी तो भाई क्या हो रहा है कि गाड़ी सारे दाम बढ़ रहे हैं भाई, सभी गाड़ी के, स्कूटी हो बाइक हो, पता नहीं क्या हो रहा। बट ठीक है गाइज मेरे हिसाब से तो काफ़ी अच्छी है। एंड जो अभी बताया भाई इसका नेगेटिव पॉइंट था, तो आप लोग देखो भाई आपको क्या अच्छा लगता है, इसका पॉजिटिव या नेगेटिव आपको लेना आपका गुड डिसीजन रहेगा। एक सिक्के गाइस दो पहलू होते तो आपको दोनों देखना है, जो ज़्यादा आपको भारी लगे, इसका नेगेटिव आपको बहुत ज़्यादा ख़राब लगता है भाई आपके मतलब की नहीं, तो भाई इसको मत लो। एंड आपको लगता है कि भाई मैं मैनेज कर लूँगा इसका, जो इसका मेंटेनेंस होता है, जो इसका पेट्रोल का खर्चा हो गया एंड इसके प्लास्टिक बॉडी हो गई, फिर गाइस आप इसके साथ जा सकते हो। काफ़ी अच्छी आपको काफ़ी फन टू राइड मिलेगा क्योंकि इसका पावर तो भाई खतरनाक है एंड लुक काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है। तो गाइस इस वीडियो को यहीं पे एंड कर देते हैं भाई, काफ़ी मॉर्निंग में आया, साढ़े दस हो रहे क्योंकि मैं नहीं चाहता भाई ज़्यादा लेट हो। अभी मैं जाऊँगा वीडियो एडिट करूँगा एंड डाल दूँगा, फिर अपनी पढ़ाई स्टार्ट हो जाएगी क्योंकि अभी अपना तीन एग्जाम रह रहा भाई, छब्बीस तक की बात है जैसा कि मैंने बताया था। तो इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। होप गाइस आपको वीडियो पसंद आया, पसंद आया तो वीडियो को लाइक करो, comment करके बताओ कि भाई आप इस पॉइंट से आपको सहमत हो या फिर नहीं हो, या फिर लगता है कि आपके भाई ने गलत बताया, भाई ऐसा कुछ भी नहीं है। तो जो भी अपना comment भाई डालो, comment डालोगे तो मुझे काफ़ी अच्छा लगता है कि भाई चलो अपनी ऑडियंस है गाइज, अपनी ऑडियंस है तो सपोर्ट कर रही है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक guys take care and always keep smiling.